देख सकते हैं किसप्रकार से पडिवार में कोहरा मτέ हुई है अभी अभी संकरकामत के लास तो देख सकते हैं जैसे ही इस बात की ख़वर लगी है पडिवार में पडिवार की लोगों का crown हा आइस आप समसकते हैं आपको बता दे कि इस घटना को लेकर के परिवार और गौ में मातम छा गई है चलिए हम आपको दिखाते हैं खिलास जो आई है उसकी क्या सिक्ति है देख सकते हैं किस प्रकार की हलात पत्नी की है इधार संकर की मा जो है आठ दिन से अपने बेटे की खोज में तो वहीं पत्नी जो है आठ दिन से अपने पती के खोज में और बच्चे लोग जो है वो भी आप देख सकते हैं किस प्रकार से ढूनने में लगे हैं जहां संकर कामात अपनी मा की अर्थी उठाता आज सामने में बेटे के अर्थी को उठते हुए देखे हैं तो आप समझ सकते हैं किस प्रकार की पहार जो है दुखों का पहार जो है तो टूटा है एक मा का दर्द जो है वो क्या है वो आप समझ रहे होंगे एक बूढी मा अपने बेटा से आसा लगाई थी और बेटा कहके गए थे कि आप लोगों का पार लगाएंगे यानि आप लोगों का भार हम उठाएंगे लेकिन आज एक बूढी मा अपने बेटे के लिए किस प्रका यह नहीं सकते हैं इनके बगलक अगलके जो भी हैं सभी है सभी के आखों में आप देख सकते हैं कि इस परकार की आशू है एक साची है वह देखे किस परकार से रो रही है क्या कहना चाहेंगे चाची आपने दियों यह जिखास तक ना बनते नहीं बने चाहें अपने खास दियों यह तक ना यह ते उमार जाओ तो मर्दी और दुनुता अपने खंदाने के जिटा के नहीं सुमीत का पहले ही दासंसकार हुआ था आज संकर का दासंसकार होने के लिए डेट बोड़ी आया है और उनका दासंसकार के लिए बोड़ी को समसान घाट ले जाया गया है अभी हम मध्वनी जिला के राजनेगर प्रखंट के बिलवार गाउं में पहुंचे हैं और बिलवार बने शाब छे उनके लेल वे आकूल आप दिन से विए आकूल शाब नहीं चैहें आठ दिन से मरेई छे लोग चुली मैं ने उख पर ने किछो पर किछ ने सब उखड़े में लागाल छी दूटा टालार की छे दूटा बहु आचलिया सब सजेठी हाचलिया अब आपके अपने पिता के अर्थी को लेकर समसान गए है आप पड़िवार में क्यों कमाई वह लाचे राजा बेटा के जेठा छे लई साबाटा पलवार के देब करो खई छे लई हो आप देख सकते हैं अभी हम ज्यादा देर यहां नहीं रुकेंगे अब चलते हैं समसान गाट वहां लास जो जल रही है उसका भी कवरेज करके हम आपको दिखाएंगे संकर के लाच को लेकर के पडिवार की लोग लगातार बाला सोर के तमाम जगों पर धुंडते रहे अब जाकर के उनका लास पहुंच है उनका आपको बता दे कि इससे पहले हमने आपको बताया था कि संकर कामत और उनके भतीजे जो चिन्ने कमाने के लिए जा रहा था